वेलकम वेलकम बच्चों मैं दुलार चंदास एक वार फिर से आप सभी के बीच में उपस्तित हों एक नए वीडियो लेकर और एक ने चेप्टर को लेकर और आज हम लोग प्राई करेंगे चेप्टर फाइब ये कलास तिरी का इंगलिस बूक है इस चेप्टर का नाम है दसर माजी के बारे में आप लोग सुने होंगे और नहीं सुने हैं तो आप लोग इस चेप्टर को पढ़ने के बाद जरू जाएंगे दसरत मांजी को क्यों कहा जाता है और दसरत मानजी को लेकर एक भी मुवी भी आचुकी है आप़ लोग उसे देखकर भी जान सकते हैं उस मुवी का नाम है मांजी, मैं अपने डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को बार बार बताता हूं, मुवाइल और टीवी में आप लोगों को अधिक समय नहीं बिताना है, एक दिन में एक घंटा मुवाइल में वीडियो देखना काफी है, ताही हम लोग इसको परना सुरू करते हैं, तुड़े दसरत मांजी इस नॉट अलाइब बट इस नेम इस अलाइब, आज दसरत मांजी जीवित नहीं है, लेकिन उनका नाम जीवित है, इस गेट्स वील रिमैन हिम अलाइब फोरेवर, उनका कार्य उनको हमेशा के लिए जीवित रखेगा, दसरत मांजी वाज बॉर्ण इन ये वेरी पूर फैमली एट गहलोर विलेज नियर गया इन बिहार, दसरत मांजी का जन्म एक गरीब परिवार में गहलोर नामा काव में हुआ था, या गया के नजदिक बिहार में है, ये वाज बॉर्ण इन 1934, उनका जन्म 1934 इस भी में हुआ था, इस लाइफ वाज वेरी डिफिकल्ट, उनका जीवन बहुत ही कठिनायों से भरा हुआ था, वा युवा वस्था में अपने घर से भाग गये थे, वा जार्खंड के धनबाद में चला गया था, वा धनबाद के क्वेले के ख़दान में काम करता था, लेटर ओन ही रिटर्ण तो हिज विलेज, एंड ही मेरीज फालगुनी देवी, बाद में वा अपने गाउं वापस लोट गया और फालगुनी देवी नाम की एक महिला से साधी कर लिया, आलगुनी देवी वाज ये डेवोटेड वाइप, आलगुनी देवी एक पती वरता पत्नी थी, once she was going to her husband to bring him lunch, एक बार वह अपने पती को दोपार का भोजन देने जा रही थी, she slipped and injured herself, वह फिसल गई और घायल हो गई, after some time she dead, कुछ समय बाद उनकी मिर्त्यू हो गई, मांजी become very shocked, मांजी को बहुत ही धक्का लगा, मांजी decided that very night to make a path through the Ghealor Hills, मांजी ने बहुत रात गए या फैसला किया, कि Ghealor Hills से एक रास्ता बनाऊंगा, so that his villagers could have medical aids easily, जिससे कि उसके गाउवालों को इलाज की स्विधा आसानी से मिल सकेगी, when दसरत मांजी started to hammer the hill, people called him lunatic, जब दसरत मांजी ने पहाडी पर थोड़ा चलाना शुरू किया, तो लोग उसे पागल कह रहे थे, but he did not move from his path, लेकिन वह अपने रास्ते से कभी डिगा नहीं, he completed the work in 22 years, उसने अपना काम 22 साल में पूरा किया, दसरत मांजी कर्ब ये पर थी 60 feet long, 30 feet wide and 25 feet deep using only a hammer and chisel, जब दसरत मांजी ने एक रास्ता बनाया जो 360 feet लंबा, 30 feet चौड़ा और 25 feet गहरा था, और उसको बनाने के लिए सिफ उसने हथोड़ा और छेनी का यूज़ किया था, nobody gave him any support, किसी भी देखती ने उसका कोई मदब नहीं किया, उसने अपनी बकरियों को बेच कर एक थोड़ा खरदा था, उसने गया के अटरी और वाजिरगंज ब्लॉक्स के बीच के रास्ते को छोटा कर दिया, जो 55 किलोमेटर से 15 किलोमेटर हो गया, इसलिए उसको मौन्टेन मेन कहा जाता है, दसरत मांजी दा मौन्टेन मेन डाइड ऑप कैंसर ओन 17 अगस्ट 2007, दसरत मांजी दा मौन्टेन मेन की मिर्तियू 17 अगस्ट 2007 को कैंसर के कारण हो गया, यहाँ पे चेटर 5 समाप्त हो जाता है, इसमें हम दोग देख रहे हैं, यहाँ पे इस चेटर में जो वाड़ मिनिंग दिये गये हैं, यह है, आप इसको देख सकते हैं, यहाँ इसका क्वेश्चन दिया हुआ है, एंसर फ़लोविं ग्वाश्चन, इसके आगे इसमें और भी question दिये हुए है और इसमें two number में two false दिया हुआ है आप यहाँ देख सकते हैं two false first में two है और last में two है बाग की बीच में सभी false है इसके अलावा इसमें grammatical question दिये हुए है male female का तो आई आप लोग को मैं इसके answer बना के दिखाता हूँ chapter 5 दसरत्मांजी the mountain man का या question answer है answer the following questions why is दसरत्मांजी alive today दसरत्मांजी is alive today due to his good deeds who is called as the mountain man दसरत्मांजी is called as the mountain man why is दसरत्मांजी called as the mountain man दसरत्मांजी is called as the mountain man because in 22 years he made the travel short between a tree and Vajirganj blocks of Gya from 55 km to 15 km where and when was दसरत्मांजी born दसरत्मांजी was born at Gyalur village near Gya in Bihar in 1934 who was पलगुनी देवी पलगुनी देवी was the devoted wife of दसरत्मांजी how did the फलगुनी देवी die once फलगुनी देवी was going to her husband to bring him lunch she slipped and injured herself after some time she dead how did the दसरत्मांजी work to make the path the दसरत्मांजी worked for 22 years to make the path how long is the path the path is 360 feet long when did दसरत्मांजी die दसरत्मांजी dead on 17 August 2007 how did दसरत्मांजी die दसरत्मांजी dead of cancer question number 2 में true false दिया गया है इसमें A number में true और E number में true बीज में false है तो आप इसको question book से देखकर बना सकते हैं और यहां पर chapter 5 पूरी तरह समाप्थ हो जाता है अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से जरा भी मदद मिलता है तो आप इसे एक like जरूर करें और हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे channel को subscribe करें और इसके अगले chapter परने के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे तो आए हम लोग अगले वीडियो में चलते हैं